नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बीएड डीएलएड की रिक्त सीट के बारे में जानकारी देने वाला हूं। जी हां दोस्तों, चार राउंड की काउंसलिंग के बाद किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली है पूरी जानकारी देने वाला हूं। साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि इसके लिए काउंसलिंग प्रक्रिया कब से कब तक होगी और कब इसका लिस्ट आने वाला है, पूरा शेड्यूल के बारे में भी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले कौन सी कॉलेज में कितने रिक्त सीटें हैं उसके बारे में जानकारी देता हूं। पहले देख लीजिए दोस्तों, बीएड की जो वैकेंट सीट है, बीएड की खाली सीट सीटें हैं 29 नवंबर 2023 की स्थिति में। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं, इसमें दिया हुआ है कि कोर्स कोड दिया है, डिस्ट्रिक्ट नेम दिया गया है कि कौन सा ज़िले में है, और जो संस्था का नाम दिया गया है कि वह कॉलेज कहाँ का नाम क्या है, course name, number of seat, total सीटें हैं, टोटल में कितना भरा हुआ है और कितना खाली है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। ये बीएड की टेंटेटिव सीट है। बीएड की खाली सीट का विवरण इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कौन से कॉलेज में कितने सीटें अभी भी खाली है। तो आप एक एक करके देख सकते हैं, आपको कौन सा कॉलेज में एडमिशन लेना है उसके आधार पर आप देख सकते हैं। और ये जो एडमिशन की प्रक्रिया जो अभी लिस्ट आएगी वो कैसी आएगी, कब इसका शेड्यूल है, मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ये जो वैकेंट सीटें हैं 29 नवंबर 2023 कल के डेट में इस जो वैकेंट सीटें हैं, खाली सीटें हैं, उसके बारे में जानकारी साइट पर अपलोड किया गया है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो ये रहा जो बीएड की जो टेंटेटिव सीटें हैं, कौन से कॉलेज में कितने रिक्त सीटें हैं, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। यह पीडीएफ आपको हमारे सीधे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं कि डीएलएड की टेंटेटिव सीटें क्या है और इसके लिए जो एडमिशन की प्रक्रिया क्या रहेगी, इसका शेड्यूल मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। अब देखिए दोस्तों, ये जो डीएलएड की टेंटेटिव सीटें हैं, टेंटेटिव वैकेंट सीट, रिक्त सीटें हैं 29 नवंबर 2023 की स्थिति में। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट नेम, जो ऑर्गेनाइजेशन मतलब संस्था है, कौन से संस्था में कितने सीटें हैं, ये देखिए डीएलएड के लिए नंबर ऑफ सीटें हैं, कितना भर गया है, कितना खाली सीटें हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं एक एक करके कि कौन सा जो कॉलेज है, कौन सी महाविद्यालय है, वहाँ कितने सीटें हैं। इस प्रकार से आप एक एक करके जानकारी देख सकते हैं। और इसके लिए जो एडमिशन की प्रोसेस कैसे रहेगी, आपको एडमिशन कैसे मिलेगा और कब इनका जो लिस्ट आएगा, पूरी शेड्यूल आपको मैं दिखाने वाला हूं। तो आप पूरी जानकारी के लिए लाइन में बने रहे, अंत तक के वीडियो में अंत तक बने रहें। चलिए आप दिखाते हैं जो पूरा शेड्यूल क्या रहेगा, एडमिशन की प्रक्रिया क्या रहेगी, कैसे आप एडमिशन कॉलेज में ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, विवरण जो चरणवार BEd, D.El.Ed, BA BEd, BSc BEd पाठ्यक्रम के लिए तो जो पूर्व चरणों में दिए गए एक विकल्प के आधार पर तीसरी सूची जारी करना, तो तीसरा लिस्ट जो है दोस्तों चार बारह दो हज़ार तेईस को आने वाला है। इस प्रकार आप देख सकते हैं पूर्व चरण में दिए गए एक विकल्प के आधार पर तीसरी सूची जारी करेगा, 4 दिसंबर 2023 को आएगा। उसके देखिए जारी सूची से महाविद्यालय में प्रवेश एडमिशन लेने के लिए निर्धारित तिथि 4 तारीख से प्रारंभ होगा और 6 तारीख तक जो है एडमिशन की प्रक्रिया चलेगी। उसके बाद पूर्व चरण के विकल्प के आधार पर चौथी सूची पुनः जारी करेगा 7/12/2023 को। जारी सूची से महाविद्यालय में प्रवेश के लिए निर्धारित तिथि 8/12/2023 से लेकर के 11/12/2023 तक रहेगा और प्रतीक्षा सूची आएगा एक अनुपात पाँच के अनुपात में 12/12/2023 को। और प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों द्वारा एक महाविद्यालय के लिए अपने लॉगिन में जाकर सेलेक्ट करने की तिथि तथा आवेदन की प्रिंट संबंधित महाविद्यालय में दस्तावेज के साथ जमा करने की तिथि 13/12 से 14/12 दोपहर 2 बजे तक समय रहेगा। उसके बाद आप देख सकते हैं महाविद्यालय द्वारा मेरिट सूची जारी करने की तिथि व समय 15/12/2023 दोपहर 2 बजे तक रहेगा और महाविद्यालय द्वारा प्रवेश को ऑनलाइन अपडेट करने की तिथि 19/12/2023 तक रहेगा। अब देखिए किन अभ्यर्थियों को इसमें एडमिशन मिलेगा, क्या नए अभ्यर्थी इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो देखिए तीसरी एवं चौथी सूची अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में दिए गए विकल्प फॉर्म में दिए गए महाविद्यालयों के विकल्प के आधार पर जारी किया जाएगा। अर्थात छत्तीसगढ़ बीएड प्रवेश नियम 2006, डीएड प्रवेश नियम 2008 व बीए बीएड बीएससी बीएड प्रवेश नियम 2018 के अनुसार जिन अभ्यर्थियों के आवेदन एक्टिव है उन्हीं अभ्यर्थियों के आवेदन पर विचार किया जाएगा। उसका देखिए प्रतीक्षा सूची के लिए जिन अभ्यर्थियों ने प्रथम चरण एवं द्वितीय चरण में विकल्प फॉर्म जमा किया था, ठीक है, मतलब जो भी candidate counselling form fill up किए हुए हैं, काउंसलिंग फॉर्म भरे हैं, वही अभ्यर्थी जो है एडमिशन की प्रवेश की एडमिशन की पात्रता रखेगा। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि प्रतीक्षा सूची के लिए जिन अभ्यर्थियों ने प्रथम चरण एवं द्वितीय चरण में विकल्प फॉर्म जमा किया था एवं जिन्हें दोनों चरणों के दोनों सूची में महाविद्यालय आवंटित नहीं हुआ है, उनके आवेदन पर इस चरण की प्रवेश प्रक्रिया एवं प्रतीक्षा सूची के लिए विचार किया जाएगा। इसके अतिरिक्त जिन्हें पूर्व के चरणों में महाविद्यालय आवंटित हुई थी परंतु उन्हें जिन उन्होंने प्रवेश नहीं लिया, वह चयन को निरस्त कराया एवं निरस्त कराने के पश्चात महाविद्यालय आवंटित नहीं हुआ है, उनके आवेदन पर भी विचार किया जाएगा। तो इस प्रकार जो पहली दूसरी काउंसलिंग में भाग लिए हैं और उन एडमिशन नहीं ले पाए हैं उनको भी पुनः एक मौका दिया जाएगा। पहली दूसरी काउंसलिंग में भाग लिए हैं लेकिन उनका नाम नहीं आया है, उनका नाम भी आएगा। इसमें किसी भी प्रकार की कोई आपको ऑनलाइन काउंसलिंग कराने नहीं पड़ेगा। जो पहले ऑनलाइन काउंसलिंग करा चुके हैं वही कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे और अदर के मतलब उन्हीं का जो नाम आएगा। और जो अभी फॉर्म भरे हैं अभी आपको फॉर्म भरने का मौका नहीं मिलेगा। जो अभी तक काउंसलिंग में भाग नहीं लिए हैं उनको मौका नहीं मिलेगा। किसी भी महाविद्यालय में प्रवेशित अभ्यर्थी का नाम आवंटन प्रक्रिया प्रतीक्षा सूची में नहीं आया आएगा। किसी भी महाविद्यालय में प्रवेशित अभ्यर्थी का नाम आवंटन प्रक्रिया प्रतीक्षा सूची में नहीं आएगा। जिन अभ्यर्थियों का नाम इस तीसरे एवं चौथी सूची में आएगा उन्हें आवंटित महाविद्यालय में प्रवेश लेना अनिवार्य होगा, अन्यथा वे प्रवेश प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। उपरोक्त बिंदु से स्पष्ट होवे कि जिन अभ्यर्थियों का आवेदन एक्टिव है उनके आवेदन पर विचार किया जाएगा। महाविद्यालय प्रतीक्षा सूची अभ्यर्थी के प्री परीक्षा 2023 के प्राप्तांक व अभ्यर्थियों के विकल्प के आधार पर रिक्त सीटों के एक अनुपात पाँच के अनुपात पर जारी किया जाएगा। अर्थात यदि दो सूची जारी करने के बाद किसी महाविद्यालय में दो सीटें रिक्त है तो प्रतीक्षा सूची में दस छात्रों के नाम आएगा। प्रतीक्षा सूची में अभ्यर्थी का नाम कई महाविद्यालय में आएगा, उनमें से जिस महाविद्यालय के प्रतीक्षा सूची में अभ्यर्थी का नाम आया है वह जहां अभ्यर्थी प्रवेश लेना चाहता है उस महाविद्यालय अर्थात एक महाविद्यालय का विकल्प अभ्यर्थी ऑनलाइन अपने लॉगिन में जाकर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद एक पर्ची प्राप्त होगा जिसका प्रिंट आउट लेकर आवश्यक दस्तावेज के साथ अभ्यर्थी को उस महाविद्यालय में आवेदन जमा करना होगा। क्या क्या आवेदन आपको क्या दस्तावेज जमा करना है आगे मैं आपको बताने वाला हूं। उसके बाद यदि आपको किसी भी प्रकार की कुछ आवश्यकता रहेगा तो आप व्हाट्सएप पर जो है हेल्प ले सकते हैं। इस प्रकार से महाविद्यालय का पावती उपलब्ध नहीं कराने की स्थिति में महाविद्यालय द्वारा प्राप्त वैध आवेदनों का व्यापम द्वारा आयोजित प्री परीक्षा 2023 के प्राप्तांक के आधार पर मेरिट सूची बनाएगा। इस प्रकार आप देख सकते हैं महाविद्यालय को प्राप्त आवेदन के आधार पर निर्धारित तिथि को मेरिट क्रम जारी करना आवश्यक होगा। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं। और महाविद्यालय प्रवेश लेने के पूर्व निम्नलिखित दस्तावेजों का परीक्षण करें। इस प्रकार से स्नातक स्नातकोत्तर की अंक सूची, यदि आरक्षित वर्ग का अभ्यर्थी है तो जाति प्रमाण पत्र, छत्तीसगढ़ का अभ्यर्थी है तो निवास प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, दसवीं की अंक सूची की और प्री परीक्षा की अंक सूची, काउंसलिंग प्रपत्र, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको जो है जमा करने होंगे। ऑनलाइन अपडेट करने के बाद ही अभ्यर्थी का आवंटन पत्र जारी होगा। तो आप देख सकते हैं ये सभी जो नियम निर्देश दिए गए हैं इसी के आधार पर आप जो है एडमिशन ले पाएंगे। आपको मैं सीधे रिक्त सीटों की जानकारी कैसे डाउनलोड करना है ये भी मैं दिखा देता हूँ। साथ ही साथ आपको हमारे सीधे टेलीग्राम ग्रुप से भी मिल जाएगा। इसके लिए पहले आपको अपने मोबाइल का गूगल या क्रोम में जाना है। उसके बाद आपको टाइप करना है S C R T C G dot government dot in. Search करेंगे तो इस प्रकार से आपको पेज मिलेगा। इस पेज में आप नीचे आएंगे, देखिए C G S C R T, इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो ये पेज ओपन होगा। इस पेज में आप देखिए आगे आएंगे, आपको बीएड डीएलएड किसकी जानकारी चाहिए, आप दोनों में से किसी एक को क्लिक कर सकते हैं। जैसे बीएड ऑनलाइन काउंसलिंग 2023, इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिए द्विवर्षीय बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवंटन हेतु आप वेबसाइट का लिंक, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से पेज मिलेगा आपको। नीचे आप आगे आएंगे, देखिए इस प्रकार से बीएड डीएलएड की, तो आपको बीएड की सीट चाहिए रहेगा तो आप क्लिक टू लॉगिन यहाँ कर सकते हैं। उसके बाद देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार से आप पेज नीचे आएंगे तो आपको आगे देखने को मिलेगा BEd tentative vacant seat after 4 round. तो आप इसको, इसको क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो है, अ, जो वैकेंट सीटें की जानकारी वाला पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो इसी प्रकार डीएलएड की चाहिए तो आप जो है डीएलएड का, आ, सीटें का रिक्त सीट के लिए आपको यहाँ डीएलएड पर क्लिक करना होगा। तो डीएलएड पर क्लिक करेंगे तो पुनः इस प्रकार से पेज आएगा, इसमें आपको नीचे आना होगा। नीचे आओगे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा DElEd tentative vacant seat after 4 round, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपका डीएलएड का जो पीडीएफ आ जाएगा, डीएलएड टेंटेटिव वैकेंसी सीटें। ठीक है दोस्तों, तो यही जानकारी आप तक शेयर करना था। मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।